नमस्कार सिल्क टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ विकास कुमार आईए फटा-फट अंदाज में करते हैं खबरों की शुरुआत जदियू कारियाले में नितिश कुमार ने कारे करताओं से की मुलाकात कारियाले में टीकट दावेदारों की उम्री भीड उपमुक मंतरी शुशिल कुमार मोदी का बयान कहा नमो नितिश की अगवाई में नहीं रुकेगा बिहार का विकास राजनेता अरुन कुमार उपेंद्र चंद्रवनसी सरदार रंजीत सिंका संयुक्त बयान कहा महागटवंधन को मिलेगा असपश्ट बहुमत बिधानसवा नजदिक आते ही सुवे में बेनामी पोश्टर वार शुरू एक दूसरे पर निशाना साधने में जुटे राजनितिक दल अब राज जिसे इलाज के लिए नहीं जाना पड़ेगा बाहर बिहार को तीन नए मेडिकल कॉलेज असपटाल की मिली सवगात नेतापरती पक्षिते जस्वी आदव ने नितिश कुमार पर जम कर साधा निशाना 2015 डिने प्रक्रम की दिलाई याद वियारस लेने के बाद फिर चर्चा में आये विहार के डिजीपी गुपतेश्वर पांडे फेस्बुक लाइब के जरिये जनता से की संबाद वियारस लेने के बाद बोले विहार के डिजीपी गुपतेश्वर पांडे किसी भी राजनीतिक पार्टी से जुड़ने का नहीं किया हूँ फैसला उपसवापती हरिवन्स परकरन पर गर्माई सुबे की सियासत विपक्ष पर हमलावार हुए भाजपाई अनलॉक फोर के तरहत के अंद सरकार ने दी गाइडलाइन बिहार में 28 सितंबर से नौमी और वार्मी के खुलेंगे सरकारी और गर सरकारी स्कूल एक दिन में अधिक्तम एक तियाई बच्चे जाएंगे स्कूल एक बच्चा हफते में दो दिन ही जा पाएंगे स्कूल पहली से आठमी कख्चा तक के सभी स्कूल रहेंगे बंद 28 सितंबर से पहले स्कूल परिसर को करा जाएगा सेनिटाइज 27 सितंबर को होने वाली जेई एडवांस परिक्चा का एडमिट कार्ट जारी अधिकारिक वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे एडमिट कार्ट कोसी नदी किस राजज में है और उत्तर प्रदेश की राजधानी कहा है जैसे सवाल देकर परिक्षार्थी के उड़े होश मामली विवाद में यूबक ने कुदाल से काट कर महला की लिजान सुपॉल जिले के सिमर्यागों की है घटना भागलपूर ट्रीपल आईटी को मिला राष्टी अस्तर का दरजा रिसर्च करने वालों को मिलेगी बिशेश सुविदा भागलपूर मयागेंज अस्पताल में कुरोना योधा ने किया पलाजमा डोनेट शहर के कई समाजिक संस्था भी मदद को बढ़ाया हाँ विदान सवाचुना शांति पुन संपन कराने के लिए भागलपूर पूलीस ने कसी कमर सड़क पर उत्रे स्सपी ट्रेफिक व्यवस्था सुड्रिट करने के लिए 6 जगा बनाया गया इंट्री पॉइंट 28 सितंबर को खुलेंगे शहर के कई सरकारी और गेर सरकारी स्कूल तेरह स्टूडेंट्स का बनाया जायागा गुरूफ नहीं उपलब्ध होगी बस सेबा भागलपूर मयागंज अस्पताल में नहीं थमराय कोरोना से मरने वालों का सिलसिला मंगलबार को 75 वर्षिय बुजूर्ग ने तोड़ा दम मायागंज अस्पताल में अब तक कुरोना से 95 लोगों ने गवाई है जान तो वहीं मंगलबार को कोविट सेंटर से दो लोगों को किया गया डिस्चार्ज मंगलबार को भागलपुर में मिले 24 नए कुरोना के मरीज जीले में अब तक 7000 से ज्यादा लोगों हो चुके हैं कुरोना से संकर्मील बराल इस बुलेटिन में तना आई आप बने रहें सिल्क टीवी के साथ अपने आसपास की ख़वरों को देखने के लिए सिल्क टीवी को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीजिए और फेस्बुक पर पेज को फॉलो जरूर करें